हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Nozuka AF Syrup के बारे में, जो कि इस सिरप का इस्तेमाल एलर्जिक डिसऑर्डर या सर्दी जुकाम की समस्या बहुत ज़्यादा होती है तो उन सभी कंडीशनों में इसे दिया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Nozuka AF Syrup के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, कौन कौन से पर्पज़ों में यूज़ किया जाता है, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Nozuka AF Syrup, जो कि एल्केम कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है। साठ एम एल की पैकिंग होती है, पैंसठ रुपये की प्राइस इसकी हो जाती है। इसका प्राइस फ्लक्चुएट होता रहता है, कम ज़्यादा होता रहता है। Nozuka AF Syrup में आपको दो तरह के कॉम्बिनेशन मिलते हैं, Phenylephrine हाइड्रोक्लोराइड और Chlorphenaramine maleate. Phenylephrine हाइड्रोक्लोराइड जो कि एक तरीके का एंटी कंजक्टिवाइटिस और कफ सेडेटिव मेडिसिन है, जो कि इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा नेज़ल में कंजेशन होना या रेस्पिरेटरी ट्रैक में म्यूकस के जम जाने के कारण एयरवेज पाइप नैरो हो जाती है, जो कि सांस नहीं ले पाते हैं, म्यूकस जमी होती है, बलगम होता है, तो उन सभी कंडीशनों में यह कंजेशन को खोलने का काम करता है Phenylephrine हाइड्रोक्लोराइड। Chlorphenaramine जो कि एक तरीके का एंटीहिस्टामिन मेडिसिन है, इसका इस्तेमाल बहुत से पर्पज़ों में किया जाता है, जैसे कि एलर्जिक रिनाइटिस के पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है। आँख से पानी आना, नाक से पानी आना, सर्दी जुकाम होती है, बहुत ज़्यादा छींके आते हैं या किसी प्रकार की त्वचा में लालीपन होता है, खुजली होती है, तो उन सभी पर्पज़ों में Chlorphenaramine maleate का यूज़ किया जाता है। या किसी प्रकार का वायरल फ्लू होता है तो उन सभी कंडीशनों में अदर मेडिसिन के साथ इसे कंबाइंड करके दिया जाता है। यह मेडिसिन सिंगल यूज के लिए नहीं होती है, सिंगल यूज़ कभी-कभी किया जाता है जब आपकी प्रॉब्लम बहुत ही छोटे स्टेज पे होती है। अगर वह ज़्यादा दिनों से है, लंबे समय से है, तो उनको इस दवा को अदर मेडिसिन के साथ कंबाइंड करके दिया जाता है। जो भी आपकी प्रॉब्लम होती है वह बहुत जल्दी रिकवरी करने में काफ़ी कारगर होता है। तो यह इन सभी पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है। सर्दी जुकाम, हल्की फुल्की फीवर होता है, तो उन सभी कंडीशनों में इसे यूज किया जाता है। बात करें इसका क्या डोज है, डोज डिपेंड करता है कि आपकी एज क्या है, हेल्थ की कंडीशन क्या है, वेट क्या है, उस हिसाब से इसका डोज कंफर्म होता है। यह एक साल से ऊपर वाले बच्चे को दिया जाता है, जिसमें 1.5 एम एल से लेकर के 5 एम एल तक इसका डोज जाता है, जो कि अलग-अलग कंडीशनों में अलग-अलग डोज इसका कंफर्म होता है। तो इसका डोज का कंफर्मेशन भी डॉक्टर की रेख देख में करें और इस दवा का इस्तेमाल करते हैं तो डॉक्टर की रेख देख और डॉक्टर के सलाह के बाद ही इस्तेमाल करें। बात करें Nozuka AF Syrup का क्या साइड इफेक्ट है, अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, त्वचा में लालीपन, भूख न लगना, पेट में दर्द होना, सर में दर्द होना, चेहरे पे सूजन होना, इस तरीके के साइड इफेक्ट्स देखने को मिल सकता है। तो यही था Nozuka AF Syrup के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो और यह जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.